नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मंजीत और स्वागत है आप सभी का एक और नए वीडियो में। तो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं बात करने वाला हूं एक ऐसी गुफा के बारे में जो गुफा उत्तराखंड के ऋषिकेश में स्थित है। दोस्तों, उस गुफा का नाम है झिलमिल गुफा। तो आज इसी के ऊपर पूरा वीडियो होने वाला है, कैसे आप लोग यहाँ पहुँच सकते हैं और क्या-क्या आप लोगों को यहाँ देखने को मिलने वाला है। तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, झिलमिल गुफा ऋषिकेश से लगभग 34 किलोमीटर दूर और नीलकंठ महादेव से 5 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। भगवान शिव के परम भक्त बाबा गोरखनाथ को समर्पित यह गुफा काफी प्राचीन और पुराने रहस्यों से भरी हुई है। इस वीडियो के माध्यम से आज हम आपको झिलमिल गुफा के रहस्यों के बारे में बताने वाले हैं। दोस्तों, पुराणों में ऐसा वर्णन है कि बाबा गोरखनाथ ने इस गुफा में धुना स्थापित कर भगवान शिव की हजारों वर्ष तपस्या की थी। जलते हुए धुने के कारण गुफा काली पड़ गई थी। इस जगह पर स्वयं भगवान शिव और बाबा गोरखनाथ ने एक साथ दीर्घकाल तक योग चर्चा भी की थी। दोस्तों, गुफा के द्वार में प्रवेश करते ही एक बाबा गोरखनाथ की मूर्ति स्थापित है, जिसके सामने धूना जलता रहता है और कोई ना कोई साधु संत वहां पर यज्ञ करता रहता है। गुफा के अंदर प्रवेश करने के लिए कुछ सीढ़ियां बनी हुई हैं। जैसे ही थोड़ा ऊपर चलते हैं तो बाईं तरफ भगवान शिव की मूर्ति और अन्य कई नागों की प्रतिमा बनी हुई है और दाईं तरफ गुफा में एक अंदरूनी जगह भी बनी हुई है, जहां कोई ना कोई साधु तप करता रहता है और वहां बैठकर अदृश्य रहता है। थोड़ा ऊपर चढ़ने पर बाबा गोरखनाथ की एक और मूर्ति स्थापित है, जिसमें वो भगवान शिव का ध्यान लगाए हुए बैठे हैं। ठीक उनकी मूर्ति के ऊपर एक गोलाकार में खुला है, जहां से थोड़ा प्रकाश आता है, परंतु कभी बारिश की बूंद नहीं गिरती उनके ऊपर। दोस्तों, गुफा का जो चमत्कारी रहस्य है वो है इस गुफा में बाबा गोरखनाथ के आसन के ठीक ऊपर एक बड़ा सा गोलाकार में बिल्कुल खुला होना। कहते हैं कि वर्षा चाहे कितनी ही तेज क्यों ना आ जाए, लेकिन इस गुफा के ऊपर खुले में से एक भी बूंद पानी अंदर नहीं आता है। झिलमिल नाम का अर्थ होता है जगमगाती ट्विंकलिंग, यानी कुछ प्रकाश तो कुछ अंधेरा, अर्थात इस गुफा में कुछ जगह प्रकाश भी रहता है तो कुछ जगह में अंधेरा भी रहता है। जो भी प्राणी इस गुफा में बैठकर अपने इष्ट यानी भगवान को याद करता है, वही इष्ट साधक के सामने बैठकर उसकी हर समस्या का समाधान करता है। दोस्तों, बाबा गोरखनाथ प्राचीन काल के एक महान नाथ योगी थे। गोरखनाथ शब्द का मतलब होता है गुरु और नाग। नाग शब्द को ही नाथ कहते हैं। भगवान शिव को आदिनाथ और बाबा गोरखनाथ को गुरुनाथ यानी गोरखनाथ कहा गया है। कहते हैं कि नाथ से चलकर ही आगे नौ नाथ और चौरासी नाथ सिद्धों की प्राप्ति हुई थी। दोस्तों, अगर आप लोग नीलकंठ महादेव मंदिर जाते हैं तो एक बार झिलमिल गुफा भी जरूर जाएं। माता पार्वती के मंदिर से आपको घने जंगलों के रास्ते तीन किलोमीटर पैदल ही जाना होगा। ऊबड़ खाबड़ वाले इस रास्ते में काफ़ी सन्नाटा छाया रहता है। रास्ते में कुछ गांव जिनमें कुछ दुकानें देखने को मिल जाएंगी। जैसे ही आप लोग गुफा में प्रवेश करोगे तो आपकी सारी थकावट एकदम से दूर हो जाएगी। ऐसा कहते हैं कि गुफा में इष्ट का ध्यान लगाने से उसकी सारी समस्या वहीं हल हो जाती है।
झिलमिल गुफा से आधा किलोमीटर दूर स्थित एक गणेश गुफा भी है, आपको वहाँ भी ज़रूर जाना चाहिए। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को झिलमिल गुफा का रहस्य के बारे में जानकर काफ़ी आनंद आया होगा। यदि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करना। तो मिलते हैं आपको इसी तरह की जानकारी के साथ किसी अन्य वीडियो में। तब तक के लिए टाटा बाय बाय, जय हिंद, जय भारत, जय उत्तराखंड।